Hello friends, welcome to AINC-Nursing classes. तो आज हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं इंटरकॉस्टल ड्रेनेज। जो हमारा इंटरकॉस्टल स्पेस है उसके अंदर पस या एयर या ब्लड एक्यूमुलेट हो जाता है, उस जो उसको बाहर हम कैसे निकालते हैं, आज इसके अंदर डिस्कस करने वाले हैं। तो देखते हैं, इंटरकॉस्टल ड्रेनेज एक मेडिकल प्रोसीजर होता है जिसमें एक नली के आकार की ट्यूब को रिब्स के बीच में प्लूरल कैविटी में इंसर्ट किया जाता है ताकि जो अनवांटेड एयर, पस, ब्लड, फ्लूइड को ड्रेन किया जा सके। जो एयर, पस, ब्लड या फ्लूइड है उसको प्लूरल कैविटी से बाहर निकाला जा सके। तो देखते हैं ये इमेज, ये प्लूरल स्पेस है जो हमारे लंग्स हैं उसको, उसका प्लूरल स्पेस नीचे वाला लंग्स का स्पेस होता है उसको बोलते हैं प्लूरल स्पेस। एंड ये लंग्स हैं और ये लंग्स के अंदर एक ट्यूब डली हुई है जो कहाँ पर जाके कनेक्ट होती है, ड्रेनेज कंटेनर में। और चेस्ट ट्यूब प्लेसमेंट ये दिखा रखा है कि कैसे लगा हुआ है। तो देखते हैं इसके इंडिकेशन करते हैं। इंडिकेशन न्यूमोथोरेक्स। न्यूमोथोरेक्स क्या होता है? Accumulation of air in the pleural space. जो हमारा प्लूरल स्पेस है उसके अंदर एयर का एक्यूमुलेशन हो जाना, एयर फिल्ड हो जाना। प्लूरल इफ्यूजन, प्लूरल इफ्यूजन क्या होता है? प्लूरल जो स्पेस है उसके अंदर फ्लड फ्लूइड एक्यूमुलेट हो जाएगा, उसके अंदर फ्लूइड भर जाएगा। एम्फाइमा, पायोजेनिक इन्फेक्शन, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं उनके द्वारा जो पस फॉर्मिंग होगा वो एक्यूमुलेट हो जाएगा इस प्लूरल स्पेस के अंदर। हेमोथोरेक्स, हेमोथोरेक्स के अंदर क्या होगा, जो ब्लड है वो एक्यूमुलेट हो जाएगा इसके अंदर। और hydrothorax, accumulation of serous fluid in the pleural space, इसके अंदर वाटर भी हो सकता है, कोई सीरस फ्लूइड भी हो सकता है। और अब इसके देखते हैं कॉन्ट्रा इंडिकेशन कि कॉन्ट्रा इंडिकेशन क्या क्या है इसके अंदर, इसको नहीं कर सकते। कोगुलोपैथी, अगर कोई भी ब्लड का डिसऑर्डर है तो हम प्लूरल इफ्यूजन नहीं कर सकते, प्लूरल ड्रेनेज नहीं कर सकते। लैक ऑफ कोऑपरेट या कोऑपरेशन बाय पेशेंट, अगर पेशेंट कोऑपरेशन नहीं कर पा रहा है तो भी हम ड्रेनेज नहीं कर सकते। डायफ्रामेटिक हर्निया, अगर डायफ्राम के पास हर्निया है तो भी ड्रेनेज नहीं कर सकते हैं। अब देखते हैं इसका प्रोसीजर।
चेस्ट ट्यूब को फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस में इंसर्ट किया जाता है। यह मिड एक्सिलरी लाइन से स्लाइटली एंटीरियर होता है। जो आपकी एक्सिला है वो बिल्कुल मिड लाइन में इसको इंसर्ट किया जाएगा, स्लाइटली एंटीरियर, और वो थोड़ा आगे होना चाहिए। चेस्ट ट्यूब सामान्यतः लोकल एनेस्थीसिया के प्रयोग के बाद इंसर्ट की जाती है। यहाँ पर एक लोकल एनेस्थीसिया दिया जाएगा जो आपकी फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस है उसके ऊपर और जस्ट उसके नीचे। इंटर ये इंसर्ट करने से पहले इंसर्शन एरिया को एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन से क्लीन किया जाता है। जब भी आप इंसर्शन करेंगे तो वहाँ के एरिया को एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन से क्लीन करेंगे, जैसे आयोडीन। सबसे पहले एरिया को स्टेराइल किया जाता है, उसके बाद लोकल एनेस्थीसिया ऊपर और नीचे दिया जाता है, जैसे कि आपको भी बताया गया था। जब स्किन सुन या लॉस ऑफ सेंसेशन हो जाता है तब स्मॉल इंसर्शन लगाया जाता है, थोड़ा उसमें स्मॉल छेद किया जाता है, होल। इंसर्शन लगाने के बाद चेस्ट ट्यूब इंसर्ट के लिए स्पेस दिया जाता है। जब भी आप ट्यूब को डालेंगे तो उसके लिए थोड़ा सा स्पेस दिया जाएगा। इस स्पेस में चेस्ट ट्यूब इंसर्ट की जाती है। चेस्ट ट्यूब का दूसरा सिरा, दूसरा जो सिरा होगा वो water seal drainage bag से अटैच होगा पहले से ही, और इस चेस्ट ट्यूब को सूचर के माध्यम से फिक्स कर दिया जाता है वहाँ पर। और उसके बाद जो फिक्स कर देंगे तो ड्रेनेज को, ड्रेनेज के ऊपर एक ड्रेसिंग की जाएगी। जो ड्रेनेज ट्यूब होगी उसके ऊपर एक ड्रेसिंग की जाएगी ताकि प्लूरल फ्लूइड है वो बाहर ना निकले। और इंटरकॉस्टल जो ड्रेनेज है उसमें कॉम्प्लिकेशन क्या-क्या हो सकती है, हेमरेज हो सकता है और पल्मोनरी एडिमा हो सकता है। तो आज ये था इंटरकॉस्टल ड्रेनेज। तो I hope कि ये वीडियो आपको समझ आया होगा। अगर आपको इस वीडियो के अंदर कोई भी डाउट होता।